इस समय हम कृष्ण और गीता से सीखने लायक चीजें सीख रहे हैं, बरोबर। अब कृष्ण के जीवन से और गीता से इतना सीखने का है कि मैं क्या कहूँ। गीता पे मैंने करीब 180 घंटे का लेक्चर दिया, लेकिन वो भी कम पड़ता है। ये अपने आप में वर्ल्ड रिकॉर्ड है, फिर भी वो भी कम पड़ता है। इतना खजाना छिपा है। और वैसा ही कृष्ण के जीवन से है, क्योंकि ऐसा खराब जन्म जिसमें सबको मालूम है कि ये मरने ही वाला है और इंतजार हो रहा है कि पैदा होए और मारे, और वहां से पूरी जिंदगी मौत ने कृष्ण का पीछा नहीं छोड़ा है। तो सीखना क्या है? सीखना ये है कि परिस्थिति तो कोई मायना रखती ही नहीं है, क्योंकि मैंने इतने जीवन पढ़े हैं, कृष्ण से खराब परिस्थितियों में किसी को नहीं देखा है, और फिर भी कृष्ण से ज्यादा मस्ती में किसी को नहीं देखा, और फिर भी उस कृष्ण को कभी हारते नहीं देखा। इसीलिए मैंने कृष्ण पे 6 पार्ट में किताब लिखी है। जो मैं कहना चाह रहा हूं वो ये कि इतना सीखने का है कि पूछो मत। फिर भी बहुत कम लोग सीख पाते हैं कृष्ण से या गीता से, ये भी सत्य है और यही दुर्भाग्य की बात, क्योंकि पता नहीं कृष्ण को कैसा समझ लिया है, क्या कर दिया है, वो उंगली पे पहाड़ और मंदिर और चमत्कारों में उलझा के रख दिया है। गीता को भी जाने कैसा बना लिया है। अभी कृष्ण तो सीधी बात करते हैं, कहीं गुंजाइश ही नहीं है दूसरा अर्थ निकालने की, उसके बावजूद हजार अर्थ मनुष्य निकाल के रखता है, और ये अर्थ निकालने वाले अपने ज्ञानी कहते हैं। जीवन उनका भी नहीं बनता, दूसरे का भी नहीं बनता। तो कृष्ण भी सीधी बात करते हैं, सीधा जीवन जिए हैं, और मैं भी सीधी बात करता हूं और सीधा जीवन जिया हूं। तो मेहरबानी करके उसका फायदा उठा। सिर्फ हाँ हाँ करने से, सुनने से कुछ होने वाला नहीं है। ये निचोड़ है, उसका फायदा उठा लो बस। लाखों लोग सुनते पढ़ते, कई लोग उठाते, और जो उठाते वो जानते कि मैं क्या कह रहा हूं, क्या लिख रहा हूं।
तो इसलिए नहीं सुनना पढ़ना एक अच्छा लग रहा है, और अपने विचार से मेल खाए ऐसा तो सोचना ही मत, क्योंकि मेरे से और कृष्ण से विचार मेल खाने वाले ही नहीं है, बदलना ही है, अपने आप को बदलना है, आपके विचार मेल खाने वाले नहीं है। अगर आप जीवन जीतना चाहते हो तो आपको ये सीधी बात सीधे तरीके से ग्रहण करके अपनानी पड़ेगी, बराबर है। अभी अर्जुन कृष्ण से कहता है कि कृष्ण, न तुम जानते हो न मैं जानता हूं कि अच्छा क्या है, बुरा क्या है, पाप क्या है, पुण्य क्या है, हमारे लिए क्या श्रेष्ठ है ये हम लोग नहीं जानते। लेकिन सुनो कृष्ण, फिर भी मैं कहता हूं कि भाइयों को मारना, राज्य के लिए हिंसा करना अच्छा नहीं है। और हम लोग बुद्धिमान होके भी यहां पर आ गए। कृष्ण को समझा रहा है, चेता रहा है कि हम लोग बुद्धिमान होके भी यहां आ गए, यानी कृष्ण को तो कुछ समझ ही नहीं रहा है। ये बात बड़ी सीखने की है। और उसी कृष्ण को आज अरबों लोगों ने पहचान लिया, जिसको सामने खड़ा अर्जुन नहीं पहचान रहा था। यही दिक्कत आती। बुद्ध भी जीवित थे, क्राइस्ट भी जीवित थे, कबीर भी जीवित थे, उनको किसी ने नहीं पहचाना था इतना। ये तो धीरे धीरे बातें समझ के आज का मनुष्य फिर भी पहचान रहा है, लेकिन कम। ये पहली बात जो मैं सिखाना चाहता हूं। ये सब बात भी छोड़ो, कृष्ण राजी जब नहीं होते अर्जुन से, तो अर्जुन कहता है कि ठीक है, मैं धर्म समझना चाहता हूं, मैं पाप पुण्य समझना चाहता हूं। और अंत में क्या कहता है वो बड़ा महत्वपूर्ण है कि हे कृष्ण, तुम जो कहोगे मैं करूंगा, तुम्हारी हर बात मानूंगा, लेकिन युद्ध नहीं करूंगा। और वो चुप हो जाता है इतना के। अब इस पूरी बात में पहली बात तो मैंने समझा दी कि आज जो दावा कर रहे हैं कि वो कृष्ण को जानते हैं, वो अभी कृष्ण को जानते नहीं है। जब तक उनके जीवन का निचोड़ और गीता का निचोड़ आपके हाथ नहीं लगा, आप दावा मत करना कृष्ण को जानते हैं, क्योंकि अर्जुन भी नहीं जानता था, तो इतनी दूर जान गए। तो परिणाम में यही हो रहा है कि कृष्ण के नाम पे पूजा पाठ करवाने वाले बढ़ते चले जा रहे हैं, फायदा किसी का नहीं हो। ये पहली बात। और दूसरी बात, क्या सीखने लायक है? इससे सीखने लायक ये है, आपका अर्जुन से कुछ लेना देना है? आपका लेना देना किससे है?
कृष्ण से।
कृष्ण से क्या लेना देना है?
अपने आप से।
अपने आप।
अपने आप से लेना देना है। कैसी बात करो, कृष्ण से क्या लेना देना है? क्या लेना है कृष्ण से? कृष्ण की राधा के साथ बैठ के रास रचाना है? क्या लेना है? न अर्जुन से कुछ लेना है। तो स्पिरिचुअलिटी क्या कहती है कि जो भी आपको बोला जा रहा है उसमें अपने को खोजो। यहां से स्पिरिचुअलिटी की शुरुआत होती है। और सब जने कृष्ण को खोजते हैं, अर्जुन को खोजते हैं। अरे तुम्हारा क्या लेना देना?
तो इसमें सीखना ये है कि सब ऐसे ही हैं, अर्जुन जैसे हैं। निर्णय पहले होता है, एडवाइस बाद में मांगते हैं। आज के बाद गौर कर लेना, जीवन बनता क्यों नहीं है? एक से एक इंटेलिजेंट लोग बाजार में हैं, एक से एक ज्ञानी हैं, हजारों मामले में आपसे होशियार लोग हैं। ऐसा तो नहीं कि मैं सब कुछ जानता हूं, है ना। तो जो मैं नहीं जानता उसके लिए दूसरों की राय लेनी पड़ती है। लेकिन जब राय लेते हो तो आप राय नहीं लेते, डिसाइड पहले कर लिया होता है फिर पूछते हो। तो सामने वाला बेचारा कैसे बताएगा, क्या फायदा मिलेगा आपको? तो पहला सबक ये सीखो कि पूछते हो तो पूछो, और डिसाइड किया हुआ है तो पूछो मत। सेम वाक्य आज के बाद गौर कर लेना, पापा आप जैसा बोलोगे करूंगा, है ना, लेकिन इससे शादी नहीं करूंगा। अरे भाई वो उसी को ढूंढ के लाए हैं, है ना। यही भाषा है सबकी, कॉमन भाषा है, कॉमन लैंग्वेज है, बराबर है। तो सबक ये कि पूछना तो पूछना, और डिसाइड किया है तो पूछना मत। अब दूसरी बात समझो, चलो इस बात में कि कृष्ण क्या चाहते हैं अर्जुन से। कृष्ण एक ही बात चाहते हैं कि तू युद्ध कर, और अर्जुन क्या कह रहा है कि आपकी सब बात मानूंगा, युद्ध नहीं करूंगा। कहां फंसी है गीता? देखो, इतनी गीता लिखते पढ़ते किसी को समझ में नहीं आता, कहां फंस गई जाके देखो। अब यहां से कैसे निकालें, ये सीखने जैसा है। और समझो इतना कि मैं कृष्ण कृष्ण की बात कर रहा हूं तो स्पॉन्टेनियसली उसकी बात खत्म होती है कि मैं युद्ध नहीं करूंगा और बोलना शुरू कर देते हैं। इतना परफेक्शन। कृष्ण कहते हैं कि हे अर्जुन, बात कहां से शुरू करते हैं? वो कहता है कि मैं तो युद्ध ही नहीं करूंगा, सब बात मानूंगा। और कृष्ण उसके अलावा कुछ नहीं चाहते तेरे से, ओनली वन थिंग अर्जुन। और अर्जुन भी कह रहा है ओनली वन थिंग कृष्णा। तो ये बात कैसे शुरू करें? और कृष्ण स्पॉन्टेनियसली शुरू करते हैं। कृष्णा कहते हैं कि अर्जुन सुन, दुनिया में प्राप्त करने लायक ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो मुझे प्राप्त नहीं है, सब कुछ मेरे पास है। दुनिया में जो भी महत्वपूर्ण है, हसीन है, अजीज है, मूल्यवान है, सब मेरे पास है। फिर भी मैं क्या करता हूं? फिर भी मैं कर्म ही करता हूं। अब क्या समझे इससे? अगेन दिक्कत यही है गीता की, मैंने बोला ना कि मैं अपने रंग में आ जाऊं, तो 2000 घंटे नॉन स्टॉप गीता पे बोल सकता हूं, क्योंकि हर पॉइंट पे सीखने का है। सिर्फ साइकोलॉजी पकड़ूं कि देखो यहां अटकी गीता, यहां से कृष्ण कैसे निकालेंगे बताओ, ये सीखने जैसा है। स्पिरिचुअलिटी पकड़ूं वो अलग, रंग बदलते पकड़ूं वो अलग। कितना सीखना है गीता से। कृष्ण कह रहे हैं कि इस जगत में जो भी मूल्यवान है सब मेरे पास है, जो भी पाने योग्य सब मेरे पास है। पहली बात तो जो कृष्ण कह रहे हैं वो सीखने जैसा। कृष्ण क्या कह रहे हैं कि प्राप्त करने योग्य ऐसी कोई चीज ही नहीं है अर्जुन जो मेरे पास नहीं है। इस विश्व में जो भी मूल्यवान है सब मेरे पास है, और मेरे लिए क्या मूल्यवान है कौन डिसाइड करेगा? तो कृष्ण कह रहे हैं कि मेरी सांस आ रही और जा रही है और मैं फील कर पा रहा हूं। इस दो के अलावा तीसरी कोई चीज मुझे चाहिए ही नहीं, तीसरी किसी चीज का मैं मूल्य समझता ही नहीं हूं, तो मेरे पास तो सब कुछ है जो मुझे चाहिए। मैं तो राजा हूं, भिखारी थोड़ी हूं, लिस्ट लेके थोड़ी घूम रहा हूं मुझे ये ये चाहिए। पहली बात ये गलतफहमी निकाल देना जो कृष्ण कह रहे हैं कि ये ये मिलेगा फिर सक्सेसफुल होऊंगा, ये ये मिलेगा फिर राजा होऊंगा। राजा तो मैं हूं, मुझे कुछ चाहिए ही नहीं। कृष्ण ने यह श्रेष्ठ मनुष्य का लक्षण बताया कि मैं तो श्रेष्ठ हूं अर्जुन, मुझे तो कुछ चाहिए ही नहीं, मेरे पास सब कुछ है। अब इस मनोदशा में पहुंचना तो बड़ा मुश्किल है। मैं हजार बार कह चुका हूं कि स्पिरिचुअलिटी की तरफ कदम बढ़ाने में प्राण निकल जाए, बाकी सब आसान है और बाकी सब कर लोगे। लेकिन दिक्कत क्या है कि जीवन उसके बगैर बनेगा नहीं। कर लो जितना करना हो, युगों से करते आ रहे हैं, युगों तक करो, जन्मों से करते आ रहे हो, जन्मों तक करो। जब थक जाओ तो कृष्ण की शरण चला जाना, जब थक जाओ तो कृष्ण की शरण चले जाना, उसके बगैर उद्धार नहीं। तो पहली बात तो कृष्ण ने सिखा दी, इसीलिए कृष्ण गीता में कहते हैं हे अर्जुन, मनुष्यों में राजा मुझे समझ। तो राजा कौन? जिसके पास सब कुछ, बाकी कोई राजा बन सकता है? तो कृष्ण कह रहे हैं कि मैं तो राजा हूं, राजाओं का राजा हूं, मुझे कुछ नहीं चाहिए अर्जुन, फिर भी मैं कर्म करता हूं, क्योंकि हे अर्जुन, मनुष्य क्षण भर के लिए भी बिना कर्म किए नहीं रह सकता। मनुष्य और कर्म।
ऐसे हैं कि मनुष्य मनुष्य नहीं है बल्कि सिर्फ कर्म की एक चलती फिरती फैक्ट्री। बिना कर्म किए तो मनुष्य सांस तक नहीं ले सकता, इसलिए सब कुछ कर्म है। इसलिए तो यह बोले ही मत कि मैं नहीं करूंगा, करना तो कर्म पड़ेगा ही। युद्ध नहीं करेगा तो भागने का कर्म करेगा, करना तो कर्म ही पड़ेगा। ये समझ में आ गई बात। दूसरी बात, मनुष्यों में राजा कौन? पास सब कुछ है, जो कृष्ण की तरह बोल पाए। जिस दिन ये बोल पाओगे समझ लेना जीवन सफल हो गया कि मेरे पास वो सब कुछ है जो प्राप्त करने योग्य है। हमारे पास साइकिल हो और वो भी पुरानी टूटी फूटी, तो मुझे आज तक उससे बेहतर कुछ दिखा ही नहीं। सड़क पे चार पे एक गाड़ी घूमती मैंने कभी देखी नहीं, मुझे मालूम भी नहीं पड़ता। I don't feel like, इसलिए मैंने कभी कर्म नहीं किए। तो मेरे लिए तो ये सब एकदम ऑब्वियस है कि प्राप्त करने योग्य सब कुछ तो प्राप्त है, वो फील ही नहीं आती और आनी भी नहीं, छोड़ो उसको अभी। लेकिन इसके निकट तो जाना पड़ेगा, इस फील के निकट जाना पड़ेगा। मैं ये कह ही नहीं रहा हूँ कि फील ले आनी पड़ेगी, वो तो पॉसिबल ही नहीं है, है लेकिन ऐसी किसी की इच्छा ही नहीं है अभी। क्या है, है ना, पहले दस सोमवार कर लें, गणेश जी को दे दे, शंकर दे दे, अल्लाह दे दे, फिर देखेंगे। तो फिर देखना। कृष्ण कह रहे मैं तो आज राजा हूँ, जब पैदा हुआ था ना तब भी राजा था, बढ़िया जेल थी, कंस का इंतजार था, I was happy मैं। दूसरी बात कि कर्म ही मनुष्य है, तो ये चर्चा तो करे ही मत। कृष्ण की चेतना देखो और समझो कि अर्जुन कह रहा है कि सब करूंगा, युद्ध नहीं करूंगा, और कृष्ण चाहते हैं कि युद्ध करे। बात को कैसे आगे बढ़ाया उन्होंने, मेरे पास सब कुछ है, कहां से शुरू करा। और सोचो अपन कैसी बातें करते हैं। फील तो छोड़ो, अभी तो बातचीत करते ही किसी को नहीं देखी मैंने। अभी तो मैंने जीवन में यही नहीं देखा किसी को बातचीत करते हुए आती हो, इसलिए मैं बातचीत करता ही नहीं जनरली। कट शॉर्ट मेरे को देखा होगा, मुंह खोलो उसके पहले बात काट के अपनी बात रख देता हूं, ये समझ गया पूरी बात, चल cut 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 cut. ना मेरे व्हाट्सएप की घंटी बजती, ना फोन की घंटी बजती, ना किससे आज तक मीटिंग होती, जरूरत ही नहीं पड़ती, एक सेकंड में खत्म। क्योंकि बातचीत करते तो आवे पहले।
अभी तो वही नहीं आती किसी को। तो कहाँ कृष्ण कौन सी बात कह रहे हैं? तो मुझे सब कुछ प्राप्त, फिर भी मैं कर्म करता हूँ, है ना? क्योंकि मनुष्य कर्म नहीं करेगा तो सांस भी नहीं ले पाएगा। अरे मनुष्यता को आगे बढ़ाना हो तो भी कर्म करना पड़ता अर्जुन, नहीं तो मनुष्य ही मर जाएगा इस धरती पे से। तो बिना कर्म के तो रहा ही नहीं जा सकता, इसलिए वो बात खत्म कर, फुल स्टॉप लगा दे। और डिस्कशन को कहाँ लिया है कि कर्म तो करना पड़ेगा। अभी उन्होंने बात उड़ा दी, युद्ध करना नहीं करना बात की बात है, बट कर्म तो करना ही पड़ेगा, है ना। और मुझे कुछ नहीं चाहिए फिर भी मैं कर्म करता हूं। कितनी बड़ी बात कि मुझे कुछ नहीं चाहिए फिर भी मैं कर्म करता हूं, मुझे भी कुछ नहीं चाहिए फिर भी मैं कर्म करता हूं। समझ लेना, मुझे तो अपने इतने बड़े जीवन में एक बार भी ये कभी एहसास ही नहीं हुआ कि चाहिए यार, ऐसी कोई फील ही नहीं आई मुझे तो कि चाहिए यार, क्यों चाहिए, इतना दिमाग तो मेरे में है ही नहीं, मैंने कभी लगाया ही नहीं, क्यों चाहिए <laughs> क्यों चाहिए मालूम नहीं पड़ता। लेकिन किसी को भी ये बात समझाता हूं तो बोलता बिल्कुल सही, ये लिस्ट कंप्लीट होने के बाद देखना मैं भी ऐसा चाहिए कि बड़ी लिस्ट लेके घूम रहे हैं। तो क्लियर है क्या क्या सीखे? एक तो बोलते कि ऐसी जगह बात अटकी वहां से भी आगे बढ़ाना और फिर घुमा के अपने पॉइंट पे लाना जहां सामने वाला राजी हो जाए। आप बोलने की कोशिश करना, बच्चा कमरा छोड़ के भग जाएगा, किसको बोलोगे? तो भगाना नहीं है, अर्जुन को पकड़ के तो रखना ही है। तो पकड़ के भी रखा, बात भी वहां से शुरू करी और कहां पर लाके रोकी, कर्म तो करना पड़ेंगे। तो उसमें अर्जुन को भी डिस्प्यूट नहीं है, ये सीखना है, राजा बनना है कि मेरे पास सब कुछ है यार। हमेशा ये सब जन आश्चर्य करते हैं, कोई भी बिजनेस की स्कीम लेके आ जाते हैं, मैं कहता हूँ यार मुझे करना ही नहीं है भाई, करूं कब तो मुझे कुछ जरूरत तो हो, रिक्वायरमेंट तो हो, <laughs> कुछ रिक्वायरमेंट ही नहीं है। बहुत बढ़िया है, बहुत कमाई, यू आर राइट, बट कमाई चाहिए तो वाई। तो कृष्ण ने बात समाप्त कर दी कि मैं भी कर्म करता हूं, बरोबर? इतनी बात समझ गए? उतार पाओगे कुछ कुछ? पहले तो बोलते सीखो। ये आपस में ना कोई किसी की नहीं सुनता, किसी की किसी से बनती नहीं, क्योंकि बोलते ही नहीं आता। कब क्या बोल रहे हैं, कौन क्या बोल रहा है, बोलने वाला दीवाना, सुनने वाला दीवाना, करने वाला दीवाना, रूठने वाला दीवाना, मनाने वाला दीवाना, गुस्सा करने वाला दीवाना, प्रेम करने वाला दीवाना, कुछ भी अलम सलम चल रहा है। ठीक है, डन।
क्या सपने साकार नहीं हो रहे हैं? चिंता की कोई बात नहीं। पढ़िए बेस्ट सेलर्स मैं मन हूं और मैं कृष्ण हूं के लेखक Deep Trivedi की नई किताब three easy steps to win at life. तीन आसान स्टेप्स में जीवन को जीतो, क्योंकि जीवन एक ऐसा खेल है जिसमें जीतना जरूरी है। ये किताब 50 day to day practical applications के जरिए आपको ना सिर्फ अपने से मिलवाएगी बल्कि उलझनों से निकालेगी भी तथा आपको अपने जीवन का मालिक बना देगी। फिर क्या, मन चाहा जीवन, दिल चाही मंजिल। जानिए कृष्ण का संपूर्ण जीवन और उनके जीवन की कई रोचक घटनाएं। पढ़िए स्पिरिचुअल psychodynamics के पायनियर और बेस्ट सेलर मैं मन हूं के लेखक Deep Trivedi द्वारा लिखित मनुष्य जाति के इतिहास की सबसे अद्भुत किताब कृष्ण की संपूर्ण आत्मकथा मैं कृष्ण हूं। कृष्ण एक महान साइकोलॉजिस्ट थे और मनुष्य की नस नस से वाकिफ थे। कौन सा मनुष्य किस परिस्थिति में कब क्या और क्यों करने वाला है, ये वे उस मनुष्य से भी पहले जान जाते थे। तभी तो वे जीवन का कोई भी युद्ध कभी नहीं हारने वाले जय श्री कृष्ण हैं। आप भी मैं कृष्ण हूं पढ़कर ये कला अपने भीतर विकसित कर ही सकते हैं। पढ़िए मैं कृष्ण हूं भाग एक मेरा अद्भुत बचपन, भाग दो मथुरा में मेरे संघर्षशील जीवन की दास्तां, भाग तीन द्वारका सपनों से हकीकत का सफर, भाग चार मेरे राजनीतिक उत्थान की दास्तां, भाग पांच मेरे और द्वारका के संघर्षशील दिनों की दास्तां, भाग छह मेरे जीवन के अंतिम दिन। मैं कृष्ण हूं की छह बुक की एक कंप्लीट सेट।
अंग्रेजी, हिंदी तथा गुजराती में आत्मनिस्टोर डॉट कॉम और सभी प्रमुख बुक स्टोर्स तथा ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध है।
क्या है सफलता का सार सूत्र? क्या है जीवन को खुशियों से भर देने का मूल मंत्र? जीवन जीने का क्या है सही तरीका? क्या है कर्म और फल का संबंध? क्या है जन्म और पुनर्जन्म का रहस्य? Deep Trivedi द्वारा Bhagavad Gita के संपूर्ण 18 अध्यायों के 700 श्लोकों पर की गई इन चर्चाओं में पाइए ऐसे ही कई सवालों के जवाब और समझिए उनके सही अर्थों को।